इस सीसीटीवी में दिखने वाले ये तीन वही खूंखार हैं जिन्होंने बीती रात कटिहार के आजमनगर प्रखंड के सलमारी के कालीमंदिर के समीप आरजेडी नेता निर्मल बुबना को गोलियों से छलनी कर दिया और उनके पेट्रोल पम्प पर लूट मचा दिया। गौर से इन तीनों क्रिमिनलों को देखिए जिसके चेहरे पर कानून का कोई खौफ नहीं है। निर्मल बुबना की हत्या के बाद यह तीनों उनके पेट्रोल पम्प पर घुसते हैं और वहां भी लूट की घटना को अंजाम देते हैं। कटिहार के आजमनगर प्रखंड अंतर्गत सलमारी में बीती रात तीन अपराधियों ने जिस तरह आरजेडी नेता व्यवसायी निर्मल बुबना की हत्या की है, उससे साफ जाहिर है कि बिहार में अब सुशासन की नहीं बल्कि अपराधियों की चलती है। निर्मल बुबना पंचायत चुनाव से लेकर विधानसभा चुनाव तक अपनी दावेदारी रखते थे, लेकिन शनिवार की शाम बाइक सवार अपराधियों ने निर्मल बुबना की स्थायी निवास पर एक दर्जन से अधिक फायरिंग की, जिसमें निर्मल बुबना की मौके पर ही मौत हो गई। यह हत्या राजनीतिक हत्या है या कोई और, इस बात की पुष्टि तो जांच के बाद ही हो पाएगी। सलमारी बाजार में शाम के करीब पौने सात बजे निर्मल बुबना अपने आवास में घूम रहे थे। इसी दौरान बाइक सवार तीन बदमाशों ने उनके ऊपर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू कर दी। गोली लगते ही वे जमीन पर गिर पड़े। चीखने की आवाज सुनकर आसपास के लोग पहुंचे और पुलिस को सूचना दी। तब तक उनकी मौके पर ही मौत हो चुकी थी। उसके बाद बदमाशों ने सलमारी बलिया बेलौन सड़क किनारे स्थित उनके हाजीनगर पेट्रोल पंप पर कर्मी को पिस्तौल सटाकर दो लाख रुपए लूट लिए और तीन राउंड फायरिंग भी की। हालांकि गोली किसी कर्मी को नहीं लगी है। पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। वहीं सलमारी थाना अध्यक्ष संजय दास दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे और पंप पर लगे सीसीटीवी कैमरा को खंगालने में जुट गए। बारसोई एसडीपीओ के अलावा कदवा, आजमनगर, बारसोई, बलिया, बेलौन, बलरामपुर, डंडखोरा, प्राणपुर, रोशन ओपी के साथ नगर और सहायक थाना पुलिस क्षेत्र में घेराबंदी कर छापेमारी शुरू कर दी गई। प्रत्यक्षदर्शी बताते हैं कि बदमाशों ने बुबना की हत्या के दौरान 15 से अधिक राउंड गोलियां चलाईं, तीन से अधिक गोली उनके शरीर में लगी।
जी प्रतिष्ठित व्यवसायी की हत्या हो गई, कौन लगते थे और क्या जानकारी मिली?
निर्मल बुबना जी प्रतिष्ठित व्यापारी व्यवसायी थे सालमारी के और पता लगा कि उनको घर में घुस के गोली मारा है और मारने का क्या कारण है वो भी पता नहीं लगा है।
कितनी गोली
लगभग सुनते पंद्रह गोली के लगभग में लगी है।
कौन लगते हैं आप?
हमारे फूफा जी लगते हैं।
क्या नाम है आपका?
मेरा संजय कुमार अग्रवाल।
कहाँ के रहने वाले थे? क्या राजनीतिक भी राजनीतिक से भी जुड़े हुए थे?
राजनीति से तो जुड़े हुए थे, लेकिन अब क्या कारण है ये नहीं बता सकते हैं।
कहाँ के रहने वाले थे?
हाँ।
हम ये ड्यूटी में थे तो हल्ला हुआ था थाना से हमने सब बड़ा बाबू सब गए दौड़ तो देखते हैं कि हुआ ये गोली लगा हुआ है गिरा हुआ है खून से लथपथ है।
अच्छा अच्छा। तब फिर?
तो फिर हमने उठाए हैं वहाँ से ले लेके भागे हैं।
शंभू कहाँ भाग गया? क्या घटनास्थल में मौत हो गई थी?
जी अभी तो डॉक्टर फिर तो वहाँ के वो डॉक्टर कहेंगे जल्दी ले जाइए कटिहार।
हेलो हेलो जल्दी जल्दी
वहाँ दिखाए तो अभी दौड़ लेके आ रहे हैं।
कहाँ पे घटना हुई थी ये?
इनके दरवाजे के आगे है।
कौन सा जगह?
कहाँ किस जगह पे?
इनका घर हुआ सलमारी में।
अच्छा। क्या कर रहे
ये राजनीति से जुड़े हुए थे।
जी।
राजनीति से जुड़े हुए थे।
ये ये पता नहीं राजनीतिक कुछ नेतागिरी करते थे।
तो घर के लोग क्या बताए?
घर से हमनी के भेंट नहीं हुआ हम तुरंत भागे हैं।
कोई जानकारी नहीं मिलेगी कि कौन लोग मारा, कितने लोग थे?
ना खाली यही मरा होता है।
क्या
अभियुक्त भी थे क्या है कोई मामले में भी थे?
हैं? ये मामला में कोई मामला उमला में नहीं थे। ऐसे ही अपना कार्यकर्ता के काम देने में हमारा विजय कुमार नाम
क्या क्या नाम है आपका? क्या कहाँ क्या पदस्थापित है?
है सलमारी में
क्या है?
क्या हैं आप?
ऐसा ही में है।
हत्या क्यों और किसने की, इसका खुलासा अभी नहीं हो पाया है। परिजन कुछ भी बताने की स्थिति में नहीं है, पर बिहार की हकीकत यह है कि अपराध पर नियंत्रण अब पुलिस के बूते की बात नहीं रह गई है। कटिहार से खुलासा के लिए रवि राज की ये रिपोर्ट।